Welcome back to my channel Pinky's cooking Pathshala में आपका स्वागत है। तो आज की हमारी रेसिपी है मुगना फल्ली, जिसे हम Drumsticks भी कहते हैं। तो ये हम बनाने वाले हैं इसकी सब्ज़ी, चाहे तो आप इसे दाल में भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे चलिए देख लेते हैं कि क्या है इसकी रेसिपी। तो यहाँ पे एक कढ़ाई में मैंने एक चम्मच ऑयल लिया है। ऑयल देखिए बहुत ही कम है। और यहाँ पे जो ये मुगना फल्लीज़ है, इसे मैंने ऐसे कट कर लिया है छोटे टुकड़ों में और इनका छिलटा निकाल लिया है। आप अपने अकॉर्डिंग साइज़ जो भी आप रखना चाहते हैं वैसे रख लीजिए। तो यहाँ पे जो सारी मुगना फल्ली है, ये 200 ग्राम मुगना फल्ली है। आप अपने अकॉर्डिंग जितना भी क्वांटिटी चाहें उतना बना सकते हैं। इसी के साथ यहाँ पे मैंने थोड़ी सी हल्दी ले ली है, हाफ़ टेबल स्पून से भी कम। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, यकीन मानिए। अगर आप मुगना फली बिना फ्राई किए बनाते हैं तो मेरे तरीके से एक बार आप ज़रूर से ट्राई कीजिए। तो यहाँ पे देखिए थोड़े से ऑयल में मैं इस तरीके से इसे से फ्राई कर ली हूँ। अब हम क्या करेंगे कि इसे ढक कर कुक करेंगे दो से तीन मिनट के लिए। तो इसकी जो रॉनेस है थोड़ी सी ये निकल जाएगी। तो चलिए दो से तीन मिनट के बाद हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे जो हमारी फलियाँ हैं इनका कलर थोड़ा चेंज हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे कि इन सारी फलियों को हम जो है एक प्लेट में निकाल लेंगे और जो हमारी सब्ज़ी करी का जो प्रोसेस है हम उसे आगे बढ़ा लेंगे। तो ये सेम कढ़ाई मैंने ले ली है, पतीला चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। और इसमें मैंने ऑयल ऐड किया है। तो यहाँ पे मैंने ढाई बड़े चम्मच ऑयल ऐड किया है। आप अपने अकॉर्डिंग इसे कम कर सकते हैं। कम ऑयल में भी अच्छी सब्ज़ी बन सकती है, बट ऐसा होता है ना कि ज़्यादा तेल हम ऐड करते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि सब्ज़ी हमारी अच्छी बनेगी, बट ऐसा कुछ भी नहीं होता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है वन टेबल स्पून यहाँ पे, और इसे हम कुछ सेकंड तक कुक करेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे तेज़ पत्ता लिया है मैंने, दो पत्ते लिया है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और ये मीडियम साइज़ का एक प्याज लिया है और एक छोटा टमेटो मैंने ले लिया है। टमाटर मैंने ज़्यादा ऐड नहीं किए हैं क्योंकि इससे जो खट्टापन है ये ज़्यादा आ जाता है सब्ज़ी में। तो एक मीडियम साइज़ का प्याज आप ले लीजिए और एक छोटा सा टमाटर। तो इसका मैंने अच्छे से पेस्ट बनाया है और ये ऐड कर लिया है। अब हम इसे पाँच से सात मिनट तक ढक्कन लगा के कुक कर लेंगे, हमारा मसाला अच्छे से कुक होने तक। तो यहाँ पे देखिए पाँच से सात मिनट के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ, बट मुझे ऐसा लग रहा है कि ये अब भी पूरा जो तेल है ये ऊपर नहीं आया है। तो हम इसे फिर से कुक करेंगे। तो यहाँ पे अभी मैंने ढक्कन नहीं लगाया है, मैंने ऐसे खुला करके ही इसे कुक किया है तीन से चार मिनट और। और यहाँ पे देखिए सारा तेल जो है ऊपर आ चुका है। तो मैंने यहाँ पे हल्दी ऐड की है हाफ टेबल स्पून, इसी के साथ वन टेबल स्पून मैंने मिर्च ऐड की है, हाफ टेबल स्पून गरम मसाला ऐड किया है घर पे बना हुआ। इसकी रेसिपी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूँगी। साथ ही साथ मैंने हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर भी ऐड कर लिया है। और ये मसाला मैंने ऐड किया है, इसे हम कहते हैं कांदा लहसुन का पेस्ट। इसकी रेसिपी अगर आपको चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं ज़रूर वीडियो पोस्ट करूँगी। और यहाँ पे हाफ टेबल स्पून मैंने नमक ऐड किया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं।
तो ये जो कांदा लहसुन का पेस्ट है, इसमें मिर्च भी होती है और एक भी बहुत ही अच्छा टेस्ट इससे सब्ज़ी में आता है, तीखा चटपटा अगर आप खाना पसंद करते हैं तो ये मसाला आपको बेहद ही पसंद आएगा। तो यहाँ पे देखिए अब हम इसे कुछ टाइम तक पकाएंगे, दो से तीन मिनट तक। और इसके बाद यहाँ पे मैंने ढेर सारा हरा धनिया ऐड किया है। गार्निशिंग में तो लोग यूज़ करते हैं, बट मुझे इसे आ, मसाले के साथ कुक करने में इसका जो टेस्ट आता है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो यहाँ पे इसे दो मिनट तक और मैंने कुक किया है ताकि सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं, मिल जाएं। और ये जो हमारी मुगना फल्ली है जो हमने फ्राई की है तेल में, इसके बाद मैंने ये ऐड कर ली है और अब हम इसे अच्छे से चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे ताकि जो आ, मसाला है हमारा, ये फ्लेवरफुल मसाला, ये सारी फलियों में अच्छे से मिल जाए। तो ये हम इसे चला लेंगे और इसके बाद हम इसे थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे इसमें। थोड़ा सा ही मैंने ऐड किया है, आधा कप सिर्फ। और अब हम इसे कुक करेंगे कुछ टाइम के लिए, आ, सात से आठ मिनट के लिए। अब हम इसे ढक के पका लेंगे। तो यहाँ पे जो हमारी मुगना फल्ली है इससे अच्छे से कुक हो जाएंगी। और अगर हमें लगता है कि ये कुक नहीं हुई है तो हम इसे और कुक करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं सात से आठ मिनट के बाद। तो यहाँ पे देखिए, अगर आप चाहें तो सूखा इसे खाना, तो आप इसे ऐसे भी कुछ टाइम और पका के खा सकते हैं, बट मुझे थोड़ी सी इसमें ग्रेवी चाहिए थी तो यहाँ पे मैं थोड़ा पानी ऐड कर लूँगी। आप अपने अकॉर्डिंग पानी चाहे तो कम ऐड कर लें या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक गिलास मैंने पानी ऐड किया है और अब हम इसे और पका पका लेंगे ताकि जो हमारा ग्रेवी है और थोड़ा गाढ़ा हो जाए और ये फलियाँ जो है ये ग्रेवी पूरा ऑब्ज़र्व कर ले अच्छे से। तो यहाँ पे चलिए हम इसे और पका लेते हैं पाँच से सात मिनट के लिए। इसे पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है, ये सब्ज़ी थोड़ा टाइम लेती है पकने में। तो यहाँ पे देखिए कलर जो फलियों का है ये चेंज हो चुका है, तो आप देख के ही पता लगा सकते हैं कि ये बहुत ही अच्छे से कुक हो चुकी है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि थोड़ी सी और ये पकनी चाहिए, तो मैंने इसे और तीन से चार मिनट कुक कर लिया है। आप चाहें तो ये रेसिपी कुकर में भी बना सकते हैं, झटपट बन जाएगी एक सीटी के अंदर। तो यहाँ पे देखिए दो मिनट और कुक करने के बाद हमारी जो ये सब्ज़ी है बहुत ही अच्छे से कुक हो चुकी है। तो मैं आपको बताती हूँ कि ये फल्ली कितने अच्छे से पक चुकी हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक फली ले ली है आपको दिखाने के लिए और ये फोक की हेल्प से मैं इसे प्रेस कर रही हूँ। तो आप ये देखिए कितने आसानी से ये जो है ये टूट जा रही है। इसका मतलब जो है हमारी ये मुगना फली है बहुत ही अच्छे से कुक हो चुकी है और इसके हेल्थ बेनिफिट्स भी काफ़ी सारे हैं। तो आप इसे ज़रूर से खाया कीजिए सीज़न में। और यहाँ पे मैंने ढेर सारा इसमें धनिया पत्ता भी ऐड कर लिया है और हमारी ये जो डिलीशियस सी सब्ज़ी है मुगना फली की ये रेडी हो चुकी है। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो please do like, share and subscribe to my YouTube channel. Thanks for watching. Bye bye and take care.